eduseeker में आप सभी का स्वागत है। लोकनायक Jayaprakash Narayan, जिन्हें JP भी कहते हैं, जिन्होंने बहुत सारी मूवमेंट्स को और आंदोलनों को लीड किया, चाहे वो सोशलिस्ट मूवमेंट हो, Bhoodan movement के बाद Navnirman Andalon हो, या फिर Bihar movement हो, जिसे आज total revolution और JP movement के नाम से भी जाना जाता है। उनकी लाइफ की स्ट्रगल को समझना बहुत ही दिलचस्प होगा और उनके इसके साथ ही पॉलिटिकल आइडियाज़ को समझना भी उतना ही दिलचस्प होगा। उनके आइडियाज़ जैसे Socialism, Sarvodaya और total revolution को भी समझेंगे। तो चलिए उनके लाइफ के इंपॉर्टेंट इवेंट्स को समझते हैं। JP का जन्म होता है 1902 सीतबदियारा विलेज में, जो यूनाइटेड प्रोविंस ब्रिटिश India में था। आज वो बिहार और यूपी के बॉर्डर पर लगता है। उनके फादर हरसू दयाल एक जूनियर ऑफिशियल थे कनाल डिपार्टमेंट में। JP 9 साल की उम्र में पटना में सेवन्थ क्लास में एनरोल कराते हैं। उससे पहले की पढ़ाई अपने गांव के आसपास ही करते हैं। JP एक ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। 1918 में अपनी स्कूल की एजुकेशन को कंप्लीट करते हैं और डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप को भी जीतते हैं पटना कॉलेज के लिए। हायर एजुकेशन के लिए JP 1922 में यूनाइटेड स्टेट मूव करते हैं। वहाँ पर एजुकेशन की फ़ीस देने के लिए कई तरह की उन्हें जॉब्स करनी पड़ती है और जब ये कई तरह की जॉब्स करते हैं तो इन्हें पता चलता है कि वर्कर्स का और लेबर का क्या एक्सपीरियंस लेता है, उन्हें क्या डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ती है। ब्रैकली यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में JP एनरोल कराते हैं इनिशियल पीरियड के लिए, लेकिन बाद में उन्हें यूनिवर्सिटी को छोड़कर दूसरी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ आयोवा में जाना पड़ता है क्योंकि ब्रैकली में फ़ीस बहुत ज़्यादा थी। तो इसी तरह वो कई यूनिवर्सिटी, कई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में मूव करते रहते हैं अपनी एजुकेशन को कंप्लीट करने के लिए और फाइनली अपने फेवरेट सब्जेक्ट सोशोलॉजी को पढ़ने के लिए वो प्रोफेसर एडवर्ड रोज को अपना सुपरवाइज़र लेते हैं, उनकी गाइडेंस के अंडर रिसर्च करते हैं और दास कैपिटल के कार्ल मार्क्स के वर्क से वो काफ़ी प्रभावित होते हैं वहाँ पर। इसके साथ वो एम एन रॉय के थॉट्स और आइडिया से भी काफ़ी प्रभावित होते हैं। इसके साथ वो लेनिन, ट्रॉस्की, प्लेखनोव और रोज़ा लग्जमबर्ग जैसे थिंकर जो मार्क्सिस्ट थिंकर थे, उनकी सोच को काफ़ी प्रभावित करते हैं। इसलिए JP जब India वापस आते हैं, यूएस से India वापस आते हैं 1929 में, और तब वो जब वापस आते हैं वो एक मार्क्सिस्ट थिंकर बन के आते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस को वो ज्वाइन करते हैं जब नेहरू उन्हें इनवाइट करते हैं। इसके बाद वो इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में काफ़ी एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं और सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट में जब वो पार्टिसिपेट करते हैं उन्हें जेल में भी जाना पड़ता है 1932 में। इसी जेल में वो राम मनोहर लोहिया और लाइक माइंडेड थिंकर से मिलते हैं, जहां पर उन्हें जो फॉरेन एक मार्क्सिज्म और Socialism का आइडिया था, उसके अलावा उन्हें India में भी जो Socialism थिंकर कैसे सोचते हैं, कैसी फिलॉसफी है, कौन से उनके थॉट वर्क कर रहे हैं, यहाँ पर उन्हें वो भी जानने को मिलता है। और इसी के चलते हुए वो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को भी ज्वाइन करते हैं 1934 में, जिसमें उन्हें वो जनरल सेक्रेटरी बनाते हैं कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के leader.
क्विट इंडिया मूवमेंट में वो 1942 में पार्टिसिपेट करते हैं। इस मूवमेंट में वो अंडरग्राउंड भी होते हैं और उन्हें 1943 में अरेस्ट भी किया जाता है। 1946 में बाद में हालांकि उन्हें रिलीज़ कर दिया जाता है और 1947 से लेकर 1953 का जो पीरियड है, JP प्रेसिडेंट रहते हैं ऑल इंडिया रेलवे फेडरेशन के। ये लार्जेस्ट लेबर यूनियन थी इंडियन रेलवे की। JP 1948 में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को छोड़ देते हैं और प्रजा सोशलिस्ट पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं 1952 राम मनोहर लोहिया जैसे लीडर के साथ। JP इसके बाद पार्टी पॉलिटिक्स में उनका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है और वो Bhoodan मूवमेंट को ज्वाइन करते हैं। Vinoba Bhave ने 1951 में ये मूवमेंट को लॉन्च किया था। ये मूवमेंट क्या थी? इस मूवमेंट को लैंड गिफ्ट मूवमेंट कहते थे। इसमें क्या किया जाता था, जो वेल्दी लैंड ओनर्स थे, जिनके बहुत, जिनके पास बहुत बड़ी-बड़ी ज़मीनें थी, उन्हें परसुएट किया जाता था, मनाया जाता था ये कहकर कि वो अपना लैंड जो है उसका कुछ हिस्सा लैंडलेस लोगों को दे दें। तो इससे, इसीलिए इस मूवमेंट को Bhoodan मूवमेंट किया जाता था, जिसमें लैंड को दान किया जाता था, Bhoodan मूवमेंट। तो JP कुछ समय के बाद इस मूवमेंट में इन्वॉल्व रहते हैं और फिर पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट लेने लगते हैं। और 1959 में एक आर्टिकल लिखते हैं, एक पेपर लिखते हैं जिसे कहते हैं रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटी, जिसमें वो सुझाव देते हैं कि इंडिया की पॉलिटिक्स को रिकंस्ट्रक्ट करने की ज़रूरत है, यानी दोबारा उसे सृजने की ज़रूरत है, जो चार लेवल पर काम करेगी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और यूनियन काउंसिल में। ये बिल्कुल राम मनोहर लोहिया का जो हमने चौखम मॉडल देखा था पिछली वीडियो में, उसी आइडिया के बेस है कि इंडिया में टू टायर एडमिनिस्ट्रेशन नहीं होनी चाहिए, सिर्फ पावर सेंटर और स्टेट में डिवाइडेड नहीं होनी चाहिए, पावर डिवाइडेड होनी चाहिए विलेज डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी, सिर्फ स्टेट और सेंटर को ही पावर का जो है अधिकार नहीं होना चाहिए। तो लेजिस्लेटिव जो बॉडीज़ है सिर्फ सेंटर और स्टेट में है, वो विलेज और डिस्ट्रिक्ट लेवल में भी हो, लॉ मेकिंग का प्रोसेस जो है विलेज और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी हो, सिर्फ वो ऊपर से बने हुए लॉ को जो है इम्प्लीमेंट ना करे। JP इसमें ये समझाना चाहते हैं। इसके बाद जब लोगों की जो भारत का सपना उन्होंने देखा था वो टूटता दिखाई देता है, उन्होंने लगता है कि ना गरीबी दूर हुई है, ना अनएम्प्लॉयमेंट दूर हुई है, कांग्रेस पार्टी जो है बार बार जीत रही है, दूसरी किसी पार्टी को मौका नहीं मिल रहा। तो यहाँ पर नाइनटीन सिक्सटीज़ में वो JP को लेकर बहुत उम्मीदें लगाते हैं, उनको JP को वो एज ए ग्रेट लीडर देखते हैं। 1974 के टाइम पर भारत बहुत सारी प्रॉब्लम्स देख रहा होता है, अनएम्प्लॉयमेंट देख रहा होता है, काफ़ी महंगाई बढ़ रखी होती है। तो इसी टाइम पर Navnirman Andalon जब गुजरात में होता है तो Jayaprakash Narayan को भी इनवाइट किया जाता है, जिसे वो लीड करते हैं पीसफुल एजिटेशन के थ्रू। Jayaprakash Narayan को Bihar movement में भी इनवाइट किया जाता है, जो इनिशियली स्टूडेंट रेस करते हैं 1974 में बिहार गवर्नमेंट के करप्शन के अगेंस्ट। और ये मूवमेंट आगे चल के जब गांधी मैदान पटना में JP स्पीच देते हैं 5 जून 1974 पे, तो इस मूवमेंट के दौरान वो total revolution की डिमांड करते हैं। ये मूवमेंट में total revolution की डिमांड इतनी फेमस होती है कि इस मूवमेंट को जहाँ तो total revolution movement कहा जाता था और जहाँ इसे JP movement के नाम से जाना जाता है। 25 जून 1975 को जब Indira Gandhi emergency को लगाते हैं तो JP इस चीज़ के लिए लड़ते हैं और इस चीज़ के लिए वो रामलीला मैदान में एक लाख लोगों के साथ इकट्ठे होते हैं और प्रोटेस्ट करते हैं गवर्नमेंट के अगेंस्ट। और JP यहाँ पर बहुत ही फेमस पोइम रामधारी सिंह दिनकर की वो गाते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। सिंहासन खाली करने का टाइम आ गया है क्योंकि कांग्रेस ही पार्टी जो है बार बार चलती आ रही है, उन्हें लगा बहुत करप्ट हो गया है और इन्होंने इंडिया के जो सोशो पॉलिटिकल सिस्टम था उसमें कुछ भी इम्प्रूव नहीं किया है, इसलिए वो total revolution की भी बातें करते थे। हालांकि JP को डिटेन कर लिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, उनकी स्पीचेस की वजह से लोगों को वो मोबिलाइज करते थे लार्ज स्केल में, तो उस डर की वजह से गवर्नमेंट ने उन्हें डिटेन किया, लेकिन बाद में उन्हें 12 नवंबर 1975 को छोड़ना भी पड़ा क्योंकि JP की तबीयत ख़राब हो रही थी, किडनी उनकी फेल हो चुकी थी, इसकी वजह से उन्हें जो है रिलीज़ भी करना पड़ा। JP movement अपने आप में बहुत ही कामयाब रहती है क्योंकि वो फर्स्ट non-congress पार्टी को इस्टेब्लिश करती है सेंटर में, और फर्स्ट non-congress जो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं मोरारजी देसाई, वो 1977 को बनते हैं, जनता पार्टी के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। तो JP की मूवमेंट काफ़ी सक्सेसफुल रहती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 8 अक्टूबर 1979 को अपने सतहत्तरवें जन्मदिन से पहले तीन दिन पहले ही उनकी डेथ हो जाती है पटना में। तो JP को उनके काम के लिए, उनके पब्लिक सर्विसेज के लिए 1965 में रेमन मैग्सेसे अवार्ड भी मिलता है और बाद में उनकी डेथ के बाद 1999 में उनके सोशल वर्क को लेकर उन्हें भारत रत्न भी दिया जाता है, जो इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। JP के वर्क्स को भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। हालांकि JP ने कोई बुक नहीं लिखी है, उनके पैम्फलेट, उनके एसे जहाँ उनके आर्टिकल जो है किसी जर्नल में छपते थे, उनकी ज़्यादा जो वर्क है वो किसी ना किसी ऑथर ने कंपाइल किया है या एडिटेड किया है। तो उनके मेन वर्क्स जो है उनकी लिस्ट आपके सामने में है, वो आप पढ़ सकते हैं जहाँ स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद हम उनके जो पॉलिटिकल आइडियाज़ है उनको समझने की कोशिश करेंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से। तो सबसे पहले जो हम आइडिया समझेंगे वो है Socialism का आइडिया। JP के Socialism के आइडिया में थ्योरेटिकल कंट्रीब्यूशन अपनी तरफ से कम है। उनका आइडिया वही है जो लोहिया ने दिया है, जो अदर सोशलिस्ट लीडर उस टाइम पर दे रहे थे और जिसमें गांधीज़म के हमें एलिमेंट मिलते हैं। तो इसको हम ब्रीफली समझेंगे। 1946 में JP आर्टिकल भी लिखते हैं माई पिक्चर ऑफ Socialism, जिसमें वो अपने Socialism को समझाते हैं कि कौन से फीचर जो Socialism में मैं देखना चाहता हूँ। तो JP कहते हैं पहला फीचर होना चाहिए कि कोऑपरेटिव फार्मिंग होनी चाहिए जो विलेज पंचायत चलाएंगी। कोऑपरेटिव फार्मिंग का मतलब है किसी का कोई लैंड नहीं होगा, किसी का कोई फार्म नहीं होगा, जो वहाँ पर पीजन काम करेंगे वो कोऑपरेटिव बेस पर करेंगे। तो यहाँ पर किसी की मलकियत नहीं होगी लैंड को लेकर, सबके सब जो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो मिल बांट के खाएंगे, सबका लैंड होगा। तो लार्ज स्केल इंडस्ट्री JP चाहते थे वो भी जो ऑन की जाए या मैनेज की जाए वो किसी बिजनेस टाइकून के द्वारा नहीं चलाई जाए, किसी एक इंसान की या किसी एक घराने की मलकियत ना हो, रादर वो मैनेज की जाए अपने कम्युनिटी के बेस पर, सोसाइटी उसे मैनेज करे, लोग मिलकर मैनेज करें ऐसी इंडस्ट्री को। JP इसके साथ लार्ज स्केल इंडस्ट्री भी इंडिया में चाहते थे, बिग इंडस्ट्री के साथ साथ वो स्मॉल इंडस्ट्री भी चाहते थे जो बिल्कुल मैनेज की जाए कोऑपरेटिव वेस में, जिसमें जो वर्कर काम कर रहे हैं वो कोऑपरेशन से यानी एक दूसरे से मिलकर जो है वो इसी इंडस्ट्रीज़ को चला रहे हैं। इस इंडस्ट्री का कोई मालिक नहीं है, कोई बॉस नहीं है। इस तरह के Socialism को JP चाहते थे जिसमें स्टेट का रोल कम हो, जो डेमोक्रेटिक हो, जो सोवियत यूनियन की तरह डिक्टेटरशिप में ना बदल जाए, जिसमें स्टेट हावी ना हो जाए, जो कंसंट्रेशन ऑफ पावर है कहीं फ्यू हैंड्स में ना चली जाए जैसे स्टालिन के पास चली गई थी। तो ये ऑटोक्रेटिक लीडरशिप या डिक्टेटरशिप जो है वो ज़्यादा ना बढ़ जाए। JP इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इंडिया को Socialism सजेस्ट करते हैं, जो बिल्कुल ही लोहिया के लाइंस पर ही चल रहा है। JP की जो बड़ी कंट्रीब्यूशन हमें दिखती है वो दिखती है Sarvodaya के आइडिया में। JP Socialism और मार्क्सिज्म जैसे आइडियाज़ को इंडिपेंडेंस के बाद छोड़ ही देते हैं। उन्हें लगता है गांधीज़म के जो आइडिया है वो ज़्यादा सही है, तो वो गांधी से कुछ आइडिया को बोरो करते हैं, जैसे डिसेंट्रलाइज का आइडिया, पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी का idea, egalitarian socio economic political order जो है इस्टेब्लिश करने का आइडिया। एक बार मैं इसे समझा देता हूँ ये आइडिया क्या थे। डिसेंट्रलाइज का मतलब ये है कि देश में जो है स्ट्रॉन्ग सेंट्रल गवर्नमेंट हमने इस्टेब्लिश की है, उसका मतलब ये नहीं है कि सारा कंट्रोल सेंटर के पास हो, रादर पावर डिसेंट्रलाइज होनी चाहिए। विलेज डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी वो काम करनी चाहिए, स्टेट लेवल पर भी काम करनी चाहिए। पार्टिसिपेटरी का मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व हो सके। तो लॉ बनाने के लिए जो हमने M L A, M P representative चुनते हैं सिर्फ वही लॉ बनाते हैं, ऐसे नहीं होना चाहिए। एक पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी होनी चाहिए। एगैलिटेरियन का मतलब है जो है समानता के आधार पर सोसाइटी होनी चाहिए, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, रिच और पुअर का गैप नहीं होना चाहिए। तो Sarvodaya के आइडिया में एक मेन आइडिया ये था कि यहाँ पर गवर्नमेंट नहीं होनी चाहिए, गवर्नमेंट को किसी तरह से ख़त्म करना होगा। अगर गवर्नमेंट एग्जिस्ट भी करती है तो उसकी पावर को इतना डिसेंट्रलाइज किया जाएगा कि कोई भी व्यक्ति इस पोजीशन पे नहीं होगा, किसी के पास भी इतनी पावर नहीं होगी कि वो दूसरे पर डोमिनेट कर सके, दूसरे को सप्रेस कर सके। तो इस तरह से Sarvodaya आइडिया जो है चलना चाहिए। JP ये भी एक्नॉलेज करते हैं कि हम मानते हैं, JP ये कहते हैं कि मैं मानता हूँ कि ह्यूमन बींग्स जो है, लोग हैं, उनमें इविल स्पिरिट्स भी होती हैं। इविल स्पिरिट्स का मतलब ये है कि वो दूसरों के बारे में बुरा भी सोच सकते हैं, बुरा भी कर सकते हैं, हम जानते हैं। लेकिन हम जब लोगों को पावर्स देंगे, जब हम डिसेंट्रलाइज करेंगे और लोगों के हाथ में पावर आएगी, तो हम उन्हें एजुकेट भी करेंगे। इस तरह से एजुकेट करेंगे कि उनमें सद्भावना की भावना आए, दूसरों की सेवा करने की भावना आए, मिलजुल रहने की भावना आए। इस वे से हम जब लोगों को एजुकेट करेंगे, ऐसी वैल्यूज़ जब हम उनमें इनकलकेट करेंगे, भरेंगे, तभी हम एक बेहतर समाज जो है वो सिरज सकेंगे।
थ्री डिमेंशन Sarvodaya की JP बताते हैं। एक डिमेंशन जो है वो सोशल लेवल पर वर्क करती है, दूसरी डिमेंशन पॉलिटिकल लेवल पर और थर्ड डिमेंशन जो है वो इकोनॉमिक लेवल पर वर्क करती है। हम तीनों डिमेंशन को समझते हैं। पहले हम सोशल डिमेंशन को समझते हैं। इसमें JP कहते हैं कि इस डिमेंशन में जो प्रिंसिपल्स हैं, जैसे कि इक्वालिटी के प्रिंसिपल, जस्टिस के प्रिंसिपल या इंक्लूसिवनेस के प्रिंसिपल को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। JP कहते हैं इसमें एक ऐसी सोसाइटी को बिल्ड किया जाएगा जो जिसमें हर लोग एक दूसरे के वेलफेयर के बारे में सोच रहे हैं, सिर्फ अपने सेल्फिश इंटरेस्ट के बारे में नहीं सोच रहे हैं। इसलिए इस सोसाइटी में किसी तरह की डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, कोई भेदभाव नहीं होगा। यहाँ पर JP ज़्यादा ट्रस्ट दिखाते हैं देश के नौजवानों में, यूथ में, जो सेल्फलेस होंगे, अपने सेल्फिश इंटरेस्ट से ऊपर उठ के अपने विजनरी माइंडसेट के साथ सोसाइटी को रिकंस्ट्रक्ट करेंगे, लोगों की मदद करेंगे, लोगों को सिखाएंगे, लोगों का वेलफेयर करेंगे। JP ऐसी सोसाइटी में कहते हैं कि ये वॉलंटरिज्म के बेस में होगी। वॉलंटरिज्म का मतलब है लोग खुद आगे आएंगे, किसी को फोर्स नहीं किया जाएगा, किसी पर कोई कानून नहीं थोपा जाएगा कि आपने ये करना ही करना है। आप अपनी मर्जी से सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं। जैसे कि टैक्स लॉ लेकर आया जाता है, अगर आपकी इनकम एक पर्टिकुलर स्लैब से ज़्यादा है तो आपको टैक्स देना पड़ता है, मतलब आपको फोर्स किया जाता है। JP ऐसे आइडिया में बिलीव नहीं करते थे। JP कहते हैं कि अपनी मर्जी से सोसाइटी में अपने वेल्थ को, अपने रिसोर्सेज को कंट्रीब्यूट किया जाए लोगों की मदद करने के लिए। तो ये वॉलंटरिज्म होना चाहिए, अपनी मर्जी से लोग आएँ आगे। और जब हम पॉलिटिकल डिमेंशन की बात करते हैं तो JP कहते हैं एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम होना चाहिए, एक पार्टिसिपेटरी सिस्टम होना चाहिए, जो मैं पीछे बता चुका हूँ आपको। JP कहते हैं कि ऐसा सिस्टम पंचायती राज के बेस पे होना चाहिए, ऐसा सिस्टम होना चाहिए जहां पर राज्य शक्ति और राजनीति नहीं होनी चाहिए, रादर लोकनीति और लोक शक्ति होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है? राजनीति का मतलब है जब, जब पावर जो है पॉलिटिकल पार्टीज के हाथ में आती है, कुछ राजनीतिक दलों के हाथ में पावर आती है। नहीं, इसमें राजनीति नहीं, लोकनीति होनी चाहिए, लोगों के पास पावर होनी चाहिए, लोग जो हैं वो अपने डिसीजन लें। और यहाँ पर लोक शक्ति होनी चाहिए, ना कि राज्य शक्ति होनी चाहिए। मतलब हम पार्टी को चुनते हैं, वहाँ पर एमपी एमएलए हमारे लिए जो है लॉ बनाते हैं और लॉ हमारे पर बाद में इम्पोज किए जाते हैं। JP इस चीज़ के अगेंस्ट थे। JP कहते थे कि लोगों के पास ही पावर होनी चाहिए, अपने वो फैसले ले अपने लेवल पर और अपने हिसाब से ही वो जो है रूल्स बनाए और ख़ुद ही वो उनको चलाए और माने, फोर्सफुली उन पर किसी तरह से ऊपर से लॉ को इम्प्लीमेंट ना किया जाए। तो लोकनीति और लोक शक्ति का मतलब ये है। JP इसके साथ इकोनॉमिक डिमेंशन बताते हैं Sarvodaya की क्या होनी चाहिए। Sarvodaya में एक ऐसा सिस्टम इस्टेब्लिश होगा जो बैलेंस्ड और इक्विटेबल होगा। इसका मतलब है जब कोई रीजनल की जहाँ किसी स्टेट की कोई ग्रोथ होती है तो वो बैलेंस्ड होगी। इसका मतलब ये नहीं है कि एक देश का जो पर्टिकुलर इलाका है वो इतना बैकवर्ड हो जाए और दूसरा इतना डेवलप हो जाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। एक बैलेंस्ड ग्रोथ होनी चाहिए, रिच और पुअर का गैप कम होना चाहिए। JP ये भी जानते थे कि एग्रीकल्चर India के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, इसलिए जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसमें से JP कहते हैं सबसे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी एग्रीकल्चर है। तो हमें एग्रीकल्चर के बारे में सोचना चाहिए, जिसके लिए हमें कलेक्टिव फार्मिंग इस्टेब्लिश करनी चाहिए, जिसमें सब लोग मिलकर फार्मिंग कर रहे हैं, किसकी की भी मलकियत या ऑनरशिप नहीं है। तो JP यहाँ पर गांधी के आइडिया को भी एडवोकेट करते हैं, जहाँ पर सेल्फ सफिशेंट विलेज हो, विलेज बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हो, कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हो। और Sarvodaya के आइडिया में JP एडवोकेट करते हैं कि हैवी इंडस्ट्रीज़ भी इसके साथ चाहिए। हमें small industries, cottage based industry, village industries के साथ साथ हैवी इंडस्ट्रीज़ भी जो है India की बेटरमेंट के लिए, India की डेवलपमेंट के लिए ज़रूरत पड़ेगी। हम सिर्फ स्मॉल इंडस्ट्रीज़ पर ही डिपेंड नहीं रह सकते। इसके साथ JP ये भी बताते हैं कि Sarvodaya के ऑर्डर को या Sarvodaya के आइडिया को इम्प्लीमेंट कैसे किया जाए, क्योंकि JP कहते हैं मैं जो बातें कह रहा हूँ ये हवाई बातें नहीं हैं, इसको प्रैक्टिकली पॉसिबल किया जा सकता है। तो JP कहते हैं इसको प्रैक्टिकल पॉसिबल करने के लिए हमें किसी तरह की मार्क्स ने जो रेवोल्यूशन बताई है, जो ब्लड शेड रेवोल्यूशन बताई है, जो हमने सोवियत रशिया में स्टालिन की रिजीम में देखी है, ऐसी रेवोल्यूशन की, ऐसे वायलेंट मीन की, वायलेंट मेथड की हमें ज़रूरत नहीं है। डिक्टेशन, डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलिटेरिएट की हमें ज़रूरत नहीं है। तो JP कहते हैं ना, हमें जो ज़रूरत है वो है नॉन वायलेंट आइडिया की, हमें सत्याग्रह की ज़रूरत है किसी तरह के भी Sarvodaya के ऑर्डर को लेकर आने के लिए। JP ना ही मानते थे कि कोई लॉ हम इम्प्लीमेंट करेंगे, कोई लीगल प्रोविज़न लेकर आएंगे, कोई इंस्टीट्यूशन होगा जैसे कि पार्लियामेंट हो गया, सुप्रीम कोर्ट होगी, वो इम्प्लीमेंट करेगी ऐसे Sarvodaya ऑर्डर को। नहीं, JP कहते हैं इस तरह से भी हम Sarvodaya नहीं लेकर आ सकते। Sarvodaya तभी पॉसिबल है जब हम लोगों को एक्चुअली एजुकेट करेंगे, अवेयर करेंगे इसके बारे में। और एक एजुकेशन ऐसी नहीं कि जो डिग्री बेस्ड एजुकेशन हो, पढ़ लिया, कॉलेज ख़त्म कर लिया, ग्रेजुएशन कर ली, पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली, नहीं। एजुकेशन का यहाँ पर मतलब है लोगों को दूसरों के प्रति सेवा भावना करना सिखाना, प्यार करना सिखाना, एग्जाम्पल सेट करना दूसरों के लिए, उन्हें प्रीच करना, उनका माइंड रैशनल बनाना, उनके माइंड को जीतना, उनके दिल को जीतना, आर्ग्यूमेंट से जीतना, उन्हें आर्ग्यूमेंट करना सिखाना। एक दूसरे के अगर ओपिनियन भी मैच नहीं करती है तो एक दूसरे को फिर भी रिस्पेक्ट करना, ऐसे जो आइडियाज़ है, ऐसी जो वैल्यूज़ है, वो एजुकेशन के थ्रू जो है हमें लोगों को देनी चाहिए। इसके साथ JP का मोस्ट इंपॉर्टेंट आइडिया आता है जो total revolution का आइडिया आता है। तो total revolution की फ़िलॉसफी क्या है? JP ने संपूर्ण क्रांति का आइडिया जो है वो अडॉप्ट किया है Vinoba Bhave से, जो Vinoba Bhave ने नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे इवॉल्व किया था। JP ने इसी आइडिया को पिक किया था 1975 में, Indira Gandhi गवर्नमेंट के अगेंस्ट इस आइडिया को यूज़ करने की कोशिश भी की थी।
JP नहीं चाहते थे कि कंट्री में किसी तरह की कॉस्मेटिक रिफॉर्म्स आए, कि किसी इंस्टीट्यूशन में कुछ हमने चेंज कर दिया, किसी की पोजीशन में कुछ चेंज कर दिया, एक पॉलिटिकल पार्टी गई दूसरी आ गई, ये चेंज कर दिया, जहाँ फिर हमने क्या किया, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट लेकर आए, कोई लॉ चेंज कर दिया, नया लॉ पास कर दिया, ऐसे कुछ नहीं होने वाला। JP कहते थे कि हमें एक होल रेंज ट्रांसफॉर्म चाहिए, हमें ऐसी ट्रांसफॉर्म चाहिए जो सामाजिक लेवल पर भी, इकोनॉमिक लेवल पर भी, political level, cultural level, spiritual level और एजुकेशनल लेवल पर एक बहुत बड़ा बदलाव लेकर आए देश के लिए। तो JP चाहते थे कि total revolution में डिसेंट्रलाइज हो पावर, पावर इस तरह से डिसेंट्रलाइज्ड हो कि लोगों को पावर दी जाए। और इसी total revolution के आइडिया में जब पॉलिटिकल लेवल पर बात करते हैं तो JP कहते हैं कि आज का जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है हमारा या फिर जो इलेक्टोरल सिस्टम है, ये पार्टी बेस्ड पॉलिटिक्स पे डिपेंड है। पार्टी बेस्ड पॉलिटिक्स में जब कोई सिस्टम होता है तो इसमें जो कंसंट्रेशन है पावर की वो एक पार्टी के हाथ में आती है, और अगर उस पार्टी में कोई ज़्यादा डोमिनेंट पर्सन है, ज़्यादा पावरफुल इंसान है, तो वो सारी पावर गेन कर जाता है। और JP को ये चीज़ दिखाई दे रही थी अपने टाइम पर कि Indira Gandhi ने कैसे सारी पॉलिटिक्स को पूरी तरह से डोमिनेट कर लिया है, कंट्रोल कर लिया है, सारी पावर जो है वो यूज़ कर रही है या कह लो मिस यूज़ कर रही है। तो JP के अकॉर्डिंगली इलेक्टोरल सिस्टम जो है हमें बिल्कुल एक नया बिल्ड करना होगा। जो करंट इलेक्टोरल सिस्टम चल रहा है उसको ख़त्म करना होगा, और हमें इसके साथ जितनी भी India में लेजिस्लेटिव बॉडीज़ है, चाहे वो पार्लियामेंट है या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज है, उनको ख़त्म करना होगा, क्योंकि ये अब तक लॉ बनाते आ रहे हैं हमारे लिए, जबकि हम चाहते हैं कि लॉ ना बने, गवर्नमेंट का रोल कम से कम हो, स्टेट जो है कम से कम हो, स्टेटलेस सोसाइटी बिल्ड करे, कम्युनिटी बेस्ड लाइफ हो जिसमें लोग अपने डिसीजन खुद लें। तो इसलिए उसके लिए लेजिस्लेटिव बॉडीज़ की हमें ज़रूरत नहीं है। JP ये कहते हैं कि लेजिस्लेटिव बॉडीज़ India में जितने भी लॉ लेकर आई है उसने लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व तो किया ही नहीं है, लोगों की अपलिफ्टमेंट की नहीं है, पॉवर्टी वहीं की वहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट हम देखते हैं बढ़ती ही जाती है, इकोनॉमिक ग्रोथ भी नहीं होती है। तो इन लेजिस्लेटिव बॉडीज़ का एक्चुअल में फ़ायदा क्या है? क्या ये कुछ कर भी रही है, हमारे फ़ायदे के लिए कुछ कर भी रही है? इसी चीज़ को JP क्वेश्चन करते हैं। और इकोनॉमिक लेवल पर total revolution को JP इस तरह से लेकर आना चाहते हैं, वो कहते हैं कि इकोनॉमिक पावर जो कुछ ही लोगों के हाथ में जाती जा रही है उसको हमें रोकना होगा। कुछ लोग, खासकर कुछ एक दो व्यक्ति या कुछ एलीट क्लास ही है जिसके पास सारा पैसा जाता जा रहा है, सोसाइटी की सारी वेल्थ ही उनके पास जाती जा रही है। जैसे कहते हैं ना कि वन परसेंट ही ऐसे लोग हैं जिनके पास नाइन्टी नाइन परसेंट वेल्थ है कंट्री की। तो JP इसी चीज़ के अगेंस्ट है। ये वेल्थ जो है, जो इकोनॉमिक पावर है, ये कुछ लोगों के हाथों में नहीं होनी चाहिए, ये सोसाइटी में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए। इसलिए वो कहते हैं हमें इकॉनमी को रिकास्ट करना होगा, हमें पूरा बदलाव लेकर आना होगा देश की अर्थव्यवस्था में।
तो इसके लिए वो मिक्स्ड इकोनॉमिक सिस्टम को भी जो है सजेस्ट करते हैं कि हमें पूरा कैपिटलिस्ट या पूरा सोशलिज्म भी नहीं लेकर आना चाहिए, हमें इनिशियल पीरियड के लिए मिक्स्ड इकोनॉमी सिस्टम को लेकर आना चाहिए, जिससे हम देश की जो वेल्थ है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने में काम, कामयाब हो जाएं और इसके साथ जो बेसिक नीड्स है जैसे फूड, क्लोथ, शेल्टर है, उनको तो फुलफिल कर सके। अभी भी देश में ऐसे लोग क्यों हैं जो भूखे मरते हैं, जिनके पास पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, मकान नहीं है। हमें इस चीज़ में चेंज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और JP इसके साथ कहते हैं कि संपत्ति दान का आइडिया यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। संपत्ति दान का मतलब यही है कि आप जो भी कमाओ, जो भी कमाओ वो अकेले ना खाओ, आप सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करो। आपकी जो वेल्थ है वो आपकी अपनी नहीं है, वो आपने सोसाइटी में कमाई है और आपको कुछ हिस्सा रखना होगा और बाकी जो है सोसाइटी में भी कंट्रीब्यूट करना होगा। जब ये लोग सीख जाएंगे करना, संपत्ति दान करना सीख जाएंगे, तो शायद सोसाइटी में इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो सके वेल्थ रिसोर्सेज की। शायद फिर जो है वेल्थ जो है कुछ ही लोगों के पास नहीं होगी, JP ये समझते थे। इसलिए JP कहते हैं कि सोसाइटी में जो रिसोर्सेज हैं उस पर किसी एक की मलकियत ना हो, गवर्नमेंट की मलकियत भी ना हो, सोशलाइजेशन हो उन रिसोर्सेज की इस लेवल पर कि लोग जो है अपने रिसोर्सेज के अच्छी तरह से यूज़ कर सकें। कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बनाई जाए, वॉलेंट्री एसोसिएशन बनाई जाए, मिलकर लोग जो है अपने इकोनॉमिक ढांचे को चलाएं, अपनी अर्थव्यवस्था को संभालें। इसमें जो है कुछ चंद लोग जो हैं वो नहीं होने चाहिए जो अपने आप को इकोनॉमिक एक्सपर्ट कहते हैं, जो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं। नहीं, वो नहीं। यहाँ पर आम लोग जो हैं इन सब चीज़ों को समझें, इन सब चीज़ों को चलाएं, मिलकर चलाएं, अपनी मर्जी से चलाएं, उन पर किसी तरह की कोई चीज़ भी थोपी ना जाए। तो वॉलंटरी एसोसिएशन होनी ज़रूरी है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होनी ज़रूरी है। इसी के साथ JP के मेन आइडियाज़ ख़त्म होते हैं और हम अलविदा रहते हैं। आपको अगली वीडियो में मिलेंगे। ये वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जो मैंने सोर्सेस यूज़ किए हैं इस वीडियो में वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। Thank you.